नमस्कार किसान भाइयों, राम राम। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं महिंद्रा के 275 DI XP plus tractor का। भाइयों, जो ये mahindra 275 DI XP plus tractor है, वो जो पुराना मॉडल mahindra 275 DI आता था, उसको कंपनी ने अपग्रेड करके लॉन्च किया है। तो देखेंगे इस tractor में कंपनी ने क्या-क्या बदलाव किए हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो के साथ में बने रहिए। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ओवरऑल लुक की अगर बात करें तो काफ़ी कुछ बड़ा चेंज इसमें लुक में कंपनी ने किया है। जैसे कि फ्रंट की अगर हम ग्रिल की बात करें तो अट्रैक्टिव ग्रिल इसमें दी गई है। और साइड प्रोफाइल की अगर बात करें तो mahindra 275 DI XP plus की जो ब्रांडिंग है न्यू डिजाइन के साथ में है और जो कि काफ़ी आकर्षक लगती है दोस्तों देखने में। और वहीं अगर बात की जाए इस tractor की स्टीयरिंग की, तो इस tractor में पावर स्टीयरिंग दोस्तों दिया गया है जो कि डुअल एक्टिंग वाला है। और जो फ्रंट एक्सल है कंपनी ने इसमें बो टाइप वाला दिया है दोस्तों, जो कि काफ़ी अच्छा रहता है टर्निंग रेडियस के लिए दोस्तों, जिससे tractor की जो कटाई है काफ़ी आसान हो जाती है। और दोस्तों <clears throat> चलिए दूसरे साइड से आप लोगों को tractor का लुक वगैरह दिखा देते हैं। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से tractor का लुक है। और वहीं अगर इंजन की बात की जाए तो इस tractor में कंपनी ने तीन सिलेंडर का इंजन दिया है, जिसकी अगर किलोवाट में हम पावर की बात करें तो 27.6 किलोवाट का इसका इंजन है, जो कि सैंतीस हार्स पावर के साथ में है दोस्तों। और इंजन सीसी की अगर बात की जाए तो 2235 सीसी का इसका इंजन है, जो कि इक्कीस सौ रेटेड आरपीएम पे पूरे सैंतीस एचपी की पावर दोस्तों देता है। चलिए बात कर लेते हैं इस tractor के टॉर्क की, कि tractor में दम कितना है। तो दोस्तों इस tractor का जो हाईएस्ट टॉर्क है 136 एनएम है। तो भाइयों ये तो हो गई इस tractor के इंजन की बात। और चलिए आप लोगों को आप tractor के ऊपर से tractor का व्यू वगैरह दिखा देते हैं। तो ऊपर बैठने के बाद कुछ इस प्रकार से tractor का व्यू आपको देखने को मिलेगा। और डैशबोर्ड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे डिजिटल आवर मीटर मिल रहा है आपको। और ये आप लोग देख सकते हैं सिंपल डैशबोर्ड है। और उसी के नीचे आपको मोबाइल के लिए चार्जिंग का जो यहाँ पे बॉक्स मिल जाता है और की स्विच वगैरह उसी के नीचे आपको देखने को मिल जाते हैं भाइयों। चलिए बात कर लेते हैं इस tractor के क्लच की। तो दोस्तों ये जो tractor है डुअल क्लच के साथ में है। और ब्रेक की अगर बात की जाए तो oil immersed multi disc brake आपको इस tractor में मिल जाती हैं। दोस्तों चलिए लिफ्ट की अगर हम बात कर लेते हैं तो इस tractor में आपको A D D C control lift मिलती है, जो कि दो लीवर के साथ में मिलती है, जिसमें से एक है ड्राफ्ट कंट्रोल लीवर और दूसरा है पोजीशन कंट्रोल लीवर। भाइयों अगर हम बात करें इस tractor की लिफ्टिंग कैपेसिटी की, तो इस tractor में आपको 1480 केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाती है। और इस साइड में अगर आप देखें तो ये पीटीओ का लीवर आपको मिल जाता है, जिसमें आपको 540 चक्कर के साथ में पीटीओ मिलती है। दोस्तों अगर हम बात करें इस tractor के पीटीओ एचपी की, तो 33 एचपी के इस tractor की पीटीओ है। और वहीं अगर हम किलोवाट में इस tractor की पीटीओ पावर की बात करते हैं तो 24.5 किलोवाट की इसकी जो पीटीओ है।
और 1890 आरपीएम पे यह tractor पूरे 540 चक्कर निकालता है। भाइयों, अगर हम बात करें इस tractor की लिफ्ट सेंसिंग की तो यहाँ पे सिंगल पॉइंट आपको लिफ्ट सेंसिंग देखने को मिलेगी और ये साइड में आपको हैंड ब्रेक देखने को मिल जाता है। भाइयों, अगर हम बात करते हैं इस tractor की सीट की तो यहाँ पे आपको एडजस्टेबल सीट देखने को मिलेगी और कुछ इस प्रकार से tractor का बैक एंड साइड से लुक है, जहाँ पे इंडिकेटर वगैरह आपको सिंपल वाले देखने को मिल जाते हैं। और रियर एक्सल की भाइयों बात की जाए तो इस tractor में आपको स्ट्रेट टाइप रियर एक्सल देखने को मिल जाते हैं। और वहीं अगर हम बात करें इस tractor के रियर टायर साइज़ की तो इस tractor में आपको तेरह छः अट्ठाईस के रियर टायर मिलते हैं। और वहीं आगे के टायर की अगर बात करें फ्रंट टायर की तो फ्रंट टायर इस tractor में आपको छः सोलह वाले मिल जाते हैं। भाइयों, अगर लास्ट में अगर हम बात करें इस tractor की वारंटी की तो इस tractor में आपको सिक्स ईयर की वारंटी मिलती है। और वहीं अगर कीमत की बात की जाए तो ये mahindra 275 D I X P plus तीन सिलेंडर सैंतीस हार्स पावर का tractor भाइयों आपको पाँच लाख तीस हज़ार रुपये के कैश प्राइस में मिलेगा, जो कि ऑन रोड प्राइस है भाइयों। और जो ये प्राइस हैं वो उत्तर प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट सीतापुर के हैं। और अगर आप किसी अन्य डिस्ट्रिक्ट से हैं तो वहाँ पे प्राइस में आपको डिफरेंस देखने को मिल सकता है। तो भाइयों, वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल पे यदि नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को दबाना ना भूलिए, क्योंकि इसी प्रकार की वीडियो हम आप लोगों के लिए लाते रहते हैं। धन्यवाद।